आज का वीडियो शूट क्या गया है फुकेट के फेमस वाकिंग स्ट्रीट में इस वीडियो में आप देखेंगे क्या होता है थैलें की पॉपुलर पत्रॉल पार्टीज में वीवेस के लिए है खुटीश रिक्वेस्ट प्लीज इस वीडियो को देखें मेरे बारे में कोई गलत थिंकिन मत बनाना की बिकास इस नोट मैय तैप पार्टी इप फार्टीच फार्टीच फर्मी इस वीडियो को शुरुवात मिली मेरे फुकेद आने से जो मैं आया था अगस्ट 2019 में फब क्रॉल पार्टी ये पार्टी और्गिनाईज की गई थी मेरे होस्टल से जिसका नाम था बोडेगा पार्टी होस्टल और ये था लोकेटिड बहुत ही पास पेटांग बीच के और बांगला वाकिंग स्ट्रीट के यहां मैंने होस्टल बुक किया था 180 बात में और पार्टी की एंट्री टिकेट की कोस्ट थी 450 बात ऐसी पार्टी में 450 बात देने के पाद जो की होते हैं इंडियन रुपीज में अराउंड 1000 रुपीज आपको मिलता है फ्री ड्रिंक्स, फ्री फूर्ट, फ्री टी शर्ट और फ्री ट्रांस्पोटेशन पार्टी की शुरुवात के साथ ही स्टार्ट होती है फिर्स्ट फन एक्टिविटी जिसका नाम है बियर पॉंग बियर पॉंग गेम में दो टीम्स हेलती हैं जिसमें की दोनों टीम्स रहती हैं टेबल के अपोजिटेंट्स पे अगर आपका निशाना लगा ठीक तो बियर पीएगा ओपॉंग और अगर नहीं तो पीने पड़ेगी आपको ही और यहाँ पार्टी में आजाता है एक अमेजिंग ट्विस्ट जब दिये जाते हैं इस सेट आफ चलेंजिस टू अवलंटियर यहाँ भाई साब को मिले 20 चलेंजिस जो इनको पूरा करने थे ट्राउड के पोस्टल में रहते हुए ही साथ ही शुरू हो जाता है यहाँ पे बफे डिनर भी जहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑप्शन तो नहीं मिलती हैं लेकिन आप पार्टी में कितना ही एक्सपेट करेंगे एक इंसान से खाने के लिए ऐसे ही कुछ एंजॉय करते हैं लोग अपनी फ्री अल्कोहलिक बकेट और डिनर और यहाँ होस्टल के बार में ही यह भाई सब लगे थे अपने दिये हुए चलेंजिस पूरे करने में यह चलेंजिस उस भाई के लिए बन गए थे सजा और बाके सब के लिए मज़ा उन 20 च मुस्ट ओफ दा लोग यहां सोलो ही आते हैं लेकिन यहां ऐसी पार्टी के बाद यह सब बन जाते हैं बहुत ही अच्छे दोस्ट जहां लोग फील करने लगे थे थोड़ा सा टिप सी लेकिन बियर पॉंग का गेम मेशा चालू रहता है यहां मुझे भी मिले बहुत ही अमेजिंग लोग इन भाई साब के चलेंजिस का जहां लास्ट पार्ट आ चुका था बियर पॉंग भी अपने चरंड सीमा पे थी बाहर लिटरली क्रॉल करने और बाहर निकलते हुए मुझे मिले यह भाई साब जिनके साथ की मैने थोड़ी सी बाते हैं य। हूप खाइचत थी य। य। किस अरते हैं जयोग कर विए कर जेन युक्या मैं आओ अचको पाई पाई बार गै geez डेढ़िया, बेढ़िया प्राविया, अश्यूब उप्यूब अच्ताइब जूर्णी है अजुट्ट्ट्ट्ट्मी, वार्णी इस ताया? मैं देखाने हैं एक उड़े हैं व बारोग देखाने हैं और फिर सबी पार्टी एनिमल्स को लोग किया जाता है एक बहुत ही प्यारे वहिकल में यहां पार्टी का लेवल बढ़ता ही रहता है और हम सब को ट्रांस्फर किया जाता है बांगला वॉकिंग स्ट्रीट पे और यहां हमारी एंट्री होती है फर्स्ट पब में और यहां पहुंचके यह सब पार्टी एनिमल्स हो जाते हैं और बिज़ादा वाइल्ड ड्रिंक्स और डांस्ट के साथ यहां लोग मज़ा उठाते हैं फ्री पूल और स्नूकर का भी हर कोई अपने टाइप का एंजॉइमेंट डूंट ही लेता है और मुझे मज़ा आ रहा था शूट करने में और पुकेट के इस पब के डीजे को शायद पंजाबी गाने बहुत ही ज़ादा पसंते इसलिए मुस्ट अडर टाइम वो प्ले कर रहा था टिपिकल पंजाबी गाने और यहां पब ट्रॉल मेंबर्स को फिर से मिलती है एक फ्री ड्रिंग और फिर यहां से मूव किया जाता है नेक्स्ट पब की तरफ इस पब की एंट्री पर फिर से दी जाती है एक फ्री ड्रिंग यहां नशे डांस और पार्टी का लेवल चला जाता है एक स्टेप और आगे यह था एक एक एक्स्क्लूजिव डांस क्लब जहां पे पार्टी के मेंबर्स दे रहे थे एक डांस पर्फोर्मेंस और दूसरी साइड पे वहां की लोकल क्रू भी दे रहा था उनको कांटे की टक्कर यहां था बहुत कांटे का कॉंपुटेशन जिसका विनर तो कोई नहीं निकला लेकिन लोगों ने मज़ा बहुत लिया जहां एक तरफ ले रहे थे लोग डांस का मज़ा वहां कुछ लोग एंजोई कर रहे थे बिच्चू खाना भी जो मिल रहा था सो भात में और फिर सवारी चल पड़ी नेक्स पब की तरफ इतनी पार्टी करने के बाद भी लोग यहां पर ठके नहीं थे वो कर रहे थे डैंस पर डैंस इतना डैंस इतना पार्टी करने के बाद भी यह ग्रूप अभी ठका नहीं था अब इस पार्टी ग्रूप ने मूव किया एक लास्ट पर में जो की खुला रहता था पूरी राच इस पार्टी पब में थी और भी अदर बीड क्योंकि यहां पर इकटे हुए थे पब क्रॉल पार्टी और भी होस्टल्स की लेकिन बोड़ेगा पार्टी होस्टल के पार्टी लवर्स के थे अलगी रंग डंग जिसके आगे बापी सब लग रहा था बहुत ही फीका और यहां मुझे देखने मिला एक ऐसा डांस वार्म जिसके बारे में कभी सुना भी नहीं था लेकिन ऐसा कुछ देखके आप डरियेगा नहीं क्योंकि आप थाइलेंड में हैं अब यहां से होस्टल क्रू की जिम्मेवारी हुई पूरी और जो जो जैसे जैसे ठकता जा रहा था वो अपने आप जा रहा था वापिस होस्टल की तरफ सुबा के तीन बजे तक मेरे पास हो गया था enough content मेरे प्रोजेक्ट के लिए इसलिए मैंने गरुप किया वापस अपने पोस्टल रूम की तरफ C Thank you guys for watching this video ये मेरे पहली वबसरीज है So if you like this video and looking forward to more of them, then please hit the like button and do subscribe my channel Also you can follow me on instagram with the link in description And don't forget to share it with more people so that they can also live their dream